आज की ये तस्वीर बहुत अलग है। जनता जनार्दन ने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को शपथ लेते हुए साक्षात देखा। इस Ekana Stadium के अंदर से महिलाएं मौजूद रहीं। मैम क्या कहेंगी, आज वो इतिहास रच गया जो 37 सालों में जो रिकॉर्ड था कि भाई कोई सरकार वापस रिपीट तो करती नहीं है, लेकिन योगी ने कहा मैं आऊंगा और आज वो आ गए।
नहीं तो वो आए तो अपने काम के दम पर आए हैं। उन्होंने जितना किया उत्तर प्रदेश के लिए, उन्होंने बहुत कुछ, बहुत हद तक तस्वीर बदल दी और सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि गुंडागर्दी समाप्त कर दी। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा बदलाव है। हम लोग एटलीस्ट अब ये महसूस करते हैं कि we are safe in UP. UP का नाम इस मामले में सबसे ज्यादा बर्बाद था कि महिलाएं वहां सेफ नहीं है, लेकिन अब कम से कम हम ये कह सकते हैं कि हम सेफ है और हम सेफ फील करते हैं उतना ही जितना पुणे और महाराष्ट्र के बारे में कहा जाता था। बस अब ये जरूर है कि एजुकेशन, क्योंकि मैं खुद एक प्रिंसिपल हूँ, एजुकेशन में बड़ा बदलाव जरूर देखना चाहूंगी और वो सभी के लिए देखना चाहूंगी, ना केवल गवर्नमेंट स्कूल्स के लिए बल्कि यहाँ पर जो और भी मीडियम्स के स्कूल काम कर रहे हैं, सरकार क्या बदलाव लाती है। एनईपी तो
क्या लगता है कि योगी जो वादा करते हैं, जो दावा करते हैं, वो 5 साल में भी सरकार चलाई, जनता ने फिर से समर्थन दिया और जनता ने आज उनको इतना बड़ा बहुमत दिया कि आज योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री हैं। क्या लग रहा है कि 5 साल फिर से योगी उसी रफ्तार के साथ, उसी अपने दृढ़ संकल्प के साथ काम करेंगे?
सर मैं आपको बताऊं, he has been a man of words, जिसको हम कह सकते हैं। हम लोगों ने खुद ये देखा और ये तस्वीर बदलते हुए देखी उत्तर प्रदेश की। तो मैं तो बिल्कुल ये कह सकती हूँ दावे से, मैं खुद बिल्कुल भी पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट नहीं रखती, बीइंग अ प्रिंसिपल मैं ये खुले आपके मंच से कह रही हूँ, लेकिन मैंने योगी जी का जो भी काम देखा और जितना इवैल्यूएट किया तो मुझे ये समझ में आया कि वो बदलाव चाहते हैं और पूरी तरह से कोशिश कर रहे हैं। बस उनकी जो कैबिनेट अगर सच में उनका पूरी तरह से साथ दे दे और जनता सपोर्ट कर दे तो बिल्कुल यूपी की तस्वीर बदल जाएगी। मुझे नहीं लगता कि दिल्ली मुंबई से पीछे यूपी रहेगा, वैसे भी नहीं है और अब और भी नहीं रहेगा, जिन पहलुओं में था वो भी नहीं रहेगा। तो अगर हम सब मिलकर उनको सपोर्ट करेंगे तो तस्वीर बदलेगी।
तस्वीर बदलने की बात, महिलाओं की बात, क्योंकि महिलाओं के ऊपर ही लगातार दामोदार रहा और प्रदेश की आधी आबादी महिलाएं। क्या कहेंगी, योगी जी बड़ी सुरक्षा की बात करते रहे, 5 साल में सुरक्षा मिली थी इसलिए वोट दिया क्या?
हाँ, वोट दिया और इसीलिए दिया क्योंकि योगी जी ने बहुत अच्छा काम किया। और मेरे हस्बैंड आज उन्होंने शपथ ग्रहण की, आज कैबिनेट मिनिस्टर में उन्होंने शपथ ग्रहण की और उनके इतने सालों के प्रयास के और योगी जी के नेतृत्व में उन्होंने काम किया और इसलिए मुझे मेरे लिए तो आज बहुत बड़ा दिन है और मेरे लिए बहुत खुशी का दिन है ये।
जी बिल्कुल, आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई। और ये उम्मीद करते हैं कि योगी कैबिनेट में जो भी मंत्री बने हैं वो जनता जनार्दन की सेवा उसी भाव से करते रहें जो आज यहाँ पर संकल्प किया है और आज यहाँ पर जो शपथ ली है।
जी जी, बिल्कुल बिल्कुल।
और देखिए आपकी जो हेडलाइन है ना, बेबाक और बेखौफ, हमें लगता है वही बेबाकी और बेखौफी अब आपको यहाँ की महिलाओं में और यहाँ की जनता में दिखेगी। तो योगी रॉक्स।
योगी रॉक्स, यानी कि योगी आदित्यनाथ रॉक्स। मैम हैं, दुबई से आई हैं, योगी आदित्यनाथ के शपथ समारोह के लिए स्पेशली दुबई से आई हैं।
कैनवेसिंग भी करने आए हम, 1.5 महीने पर से यहीं पर हैं हम लोग।
चुनाव के लिए, प्रचार के लिए काम भी किया है हम लोगों ने, ग्राउंड लेवल पे घर घर जाके हमने वोट मांगा है।
दुबई में आप रहती हैं, उत्तर प्रदेश में चुनाव है, यानी कि मतलब एक उत्तर प्रदेश के चुनाव के लिए आप 1.5 महीने से जनता जनार्दन के बीच घूम रही हैं। क्यों योगी ने ऐसा क्या कर दिया था कि आप दुबई से यहाँ पर दौड़ी चली आई?
योगी ने हमारी पहचान दिला दी वापस, जो पहचान खोई हुई थी वो पहचान दिला दी। अब हम योगी जी के लिए नहीं, अपनी पहचान के लिए लड़ रहे हैं और चूंकि उनके अलावा कोई कर नहीं सकता है ये काम, तो हम उन्हीं का साथ देंगे।
आप दुबई में बैठी हुई थी, लगातार आप समाचार देखती होंगी। उत्तर प्रदेश को कहा जाता था गुंडा प्रदेश, उत्तर प्रदेश में मोहर लगी हुई थी भूमि हथियाने वाला प्रदेश, दबंगों का प्रदेश। लेकिन क्या आपको लगा कि 5 साल में योगी आदित्यनाथ ने वो तस्वीर बदल के रख दी?
जरूर बदली है। आपको हम बता रहे हैं कि हमारा अपना एक्सपीरियंस कि इसके पहले हम लोग NRI हैं चूंकि, तो हम आके यहाँ रहना नहीं चाहते थे। डर लगता था कि यहाँ आएंगे तो यहाँ इतनी अराजकता थी कि लगता था जहाँ वहीं ठीक है। आज हम सोचने लगे हैं कि आप यहाँ आए, हमारे घर बनाएं, हमारा बिजनेस शुरू करें और हम यहाँ आके इन्वेस्ट करें, और इससे ज़्यादा आपको क्या चाहिए। वो विश्वास जब उन्होंने हमें दे दिया कि यहाँ अब अराजकता खत्म हो गई है, अब सुराज आ गया है, तो अब
यानी आप माननीय बुलडोजर वाले बाबा ने काम कर दिया।
जी bulldozer rocks, bulldozer rocks.
bulldozer rock, देखिए बुलडोजर को कोई जानता नहीं था, लेकिन दुबई तक बुलडोजर रॉक्स हो गया। सर क्या कहेंगे, दुबई में भी बुलडोजर की चर्चा चलने लगी क्या?
सर, UAE से एक नहीं 80 लोग आए हैं और हर कॉन्स्टिट्यूंसी में गए। मैंने खुद 31 कॉन्स्टिट्यूंसी कंप्लीट करी है सिद्धार्थनाथ सिंह जी के साथ और स्वतंत्र देव सिंह जी के साथ। और यहाँ पे उनके स्पेशल इनविटेशन पे हम सारे लोग, ये हमारे जॉइंट सेक्रेटरी हैं, आप हमारी एक चैप्टर की हेड हैं और मैं UAE का प्रेसिडेंट हूँ, ओके। और हम यहाँ पे उनके स्पेशल इनविटेशन पे उनकी शपथविधि समारोह में आए हैं। इसी तरीके से 2019 में 491 लोग लेके आए, हर कॉन्स्टिट्यूंसी में गए और भगवान की दया से बहुत बड़े बहुमत के साथ नरेंद्र मोदी जी आए और हमने उनकी शपथ विधि भी साथ में करी है।
यानी कि प्रदेश की चर्चाएं दुबई तक पहुंच गई और दुबई से जनता आ गई।
देखिए, ऐसा है, इतिहास गवाह है, जब जब आतताइयों ने, जब जब राक्षसों ने आक्रमण किया तो योगी हो, सन्यासी हो या ऋषि हो, उसने शस्त्र के साथ शास्त्र उठाया। लेकिन हमारे योगी जी शस्त्र के साथ, शास्त्र के साथ प्रशासन हाथ में लेते हैं और अराजकता को खत्म कर देते हैं।
बिल्कुल। एक आखिरी सवाल आपसे, आप तो दुबई से चले आए, आप भी आई, आप भी आए, आप लोग भी आए, लेकिन अखिलेश यादव जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं यहीं पर हैं, लखनऊ में हैं, और मुलायम सिंह जी को भी इन्विटेशन गया, अखिलेश जी आए नहीं।
देखिए, अखिलेश जी का अपना व्यक्तिगत मामला है, वो नहीं आए, जबकि एक भूतपूर्व मुख्यमंत्री को प्रोटोकॉल के नाते जो भी नया मुख्यमंत्री बनता है उसके शपथ ग्रहण में आना चाहिए। और माननीय योगी जी ने बाकायदा जितने भी भूतपूर्व मुख्यमंत्री थे सबको इन्विटेशन दिया था, सबको बुलाया था, वो नहीं आए, अपना उनका व्यक्तिगत मामला है। और उत्तर प्रदेश के इतिहास में 35 साल बाद पहली बार ऐसा हो रहा है कि एक मुख्यमंत्री ने अपना कार्यकाल पूरा किया है। अखिलेश यादव जी तो इंजीनियर हैं, नोएडा नहीं जाते थे, ये योगी जी हैं। देखिए, एक चीज समझिए, शासन संत ही कर सकता है, और जब एक संत शासन करता है ना तो देश की तस्वीर और प्रदेश की तस्वीर दोनों बदलती है। इसीलिए डबल इंजन की सरकार कही गई है, देश में मोदी जी और प्रदेश में योगी जी।
योगी जी, महिलाएं कैसे देख रही हैं? आज तो महिलाएं बड़ी संख्या में आई हैं, क्या कहेंगी महिलाओं को योगी का काम सबसे बेहतरीन कौन सा लगा था 5 साल में कि जाके दबादब बटन दबाया?
देखिए योगी जी, मैं तो यूपी में ही पैदा हुई, यहीं रही हूँ, किसान की बेटी, किसान की वाइफ। तो योगी जी ने यूपी का रूप बदल दिया। हम बहुत सेफ फील करते हैं उनकी वजह से आज, इसीलिए हमने जाके एक एफर्ट करा, बाहर गए, उनको वोट दिया। सो हमारे लिए बहुत ज़रूरी था वो। हमारी बेटियां हैं, उनको हम चाहते हैं निकलें, प्रोग्रेस करें, पढ़ने जाएं, सेफ फील करें, तो वो हमारे लिए सबसे बड़ी चीज़ थी।
तो देखिए तरह तरह के रंग यहाँ पर देखने को मिले और देश विदेश से लोग आए जी,
एक चीज और, एक मैसेज और मैं दे दूं, समाज में जितने भी लोग हैं, आप पैसा कमा लेंगे, आप अच्छा मकान बना लेंगे, अच्छी गाड़ी ले लेंगे, लेकिन आप निकलेंगे इसी समाज में, ठीक है। तो ये समाज के लिए जरूरी है कि समाज सुरक्षित हो। पैसा कमा लेना और सब कुछ कर लेना वो मैटर नहीं करता है, समाज का सुरक्षित होना जरूरी है, और ये योगी सरकार ने दिया है और करके बताया है।
यानी कि सुरक्षा की बहुत बात चली, इलेक्शन कवरेज में भी सुरक्षा की बात चली और इसी मंच से उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने आज दूसरी बार शपथ ले ली है और योगी आदित्यनाथ ही होंगे प्रदेश के नए मुख्यमंत्री, यानी कि दूसरी बार जनता जनार्दन ने पूर्ण बहुमत दिया और योगी आदित्यनाथ अब जनता जनार्दन के प्रदेश के मुख्यमंत्री बन गए हैं। कैमरामैन अंकित के साथ मैं विनोद शर्मा, Headlines India के लिए Ekana Stadium से।